ते मैं राजेश स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Medistar पर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे बेसिकली भूख ना लगने का कारण, लक्षण और इलाज। काफ़ी पेशेंट ऐसे आते हैं आपके क्लिनिक पर जो कि बोलते हैं कि हमें भूख लगती ही नहीं है। ऐसे में आप क्या इलाज देंगे, ठीक है। अगर आप कंप्लीट जानकारी चाहते हैं तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, ठीक है। कारण की बात करें भूख क्यों नहीं लगती है। सबसे पहले अगर कोई व्यक्ति टेंशन में है, डिप्रेशन में है, और अधिकतर आप देखे होंगे जिनके ऊपर जिम्मेदारियों का बोझ होता है उनको भूख नहीं लगती है, ठीक है, मतलब कम हो जाती है भूख लगना, ठीक है। तो टेंशन, डिप्रेशन, अल्कोहल पीने से, ठीक है सर, स्मोकिंग वगैरह अगर कोई व्यक्ति कर रहा है, ड्रग खाने से, मान लीजिए कोई व्यक्ति कोई दवा खा रहा है और ख़ास करके एंटीबायोटिक लंबे लंबे टाइम तक खा रहा है विदाउट प्रिस्क्रिप्शन, तो दिक्कत होगी। उसके पेट में कीड़े वगैरह हैं तब भी दिक्कत होगी, ज़ाहिर सी बात है भूख नहीं लगेगी। लीवर में कोई प्रॉब्लम है, खून की कमी है, तब भी भूख नहीं लगती है। सिम्टम्स की बात करें तो खाने की इच्छा होती ही नहीं बिल्कुल भी, खाना सामने रखा जाता है तो वो उठ जाता है, खाता ही नहीं है। Treatment की बात करें, इसमें एक एंजाइम टैबलेट चलेगा जिसका नाम है यूनी एंजाइम, इसी नाम से आप लेंगे, ब्रांडेड है। तो इसको जो है सुबह शाम चलाएंगे। एक बैंडी 400 आता है जिसमें आल्बेंडाजोल 400 एम जी होता है, तुरंत खिला देंगे जिससे कीड़े वगैरह जो पेट के हैं सही हो जाएं। आयरन फोलिक एसिड का सिरप दे देंगे 10 एम एल सुबह शाम। एक साइपान सिरप आता है जिसमें साइप्रोहेप्टाडिन होता है, 10 एम एल सिर्फ रात को देंगे, ठीक है सर। साइपान पीने के बाद, मतलब साइप्रोहेप्टाडिन पीने के बाद क्या होता है, सुस्ती आती है, ठीक है, इसलिए इसको रात को देंगे। एक सिरप आता है जेरीफोर्ट, आप इसको दें या ना दें कोई दिक्कत नहीं है, जेरीफोर्ट दे सकते हैं। वैसे हटाओ, बहुत ज़्यादा सिरप हो जाएगा तो फिर कंफ्यूज हो जाएगा, इसको हटा दो। आप प्रोटीन पाउडर 2 चम्मच जो है दूध के साथ, एक गिलास दूध में मिला के सुबह शाम दे सकते हैं, ठीक है। समझ गए, क्लियर हुआ, डन हुआ। इतना काम करेंगे, ये जो Treatment है एक महीना करेंगे तो पे, पेशेंट को ताकत भी आ जाएगी, भूख भी लगने लगेगी, कोई दिक्कत होगा ही नहीं, ठीक है सर। और लीवर वगैरह में अगर शराब वगैरह पी रहा तो उसको बंद करा दो, क्योंकि जो भी कारण है उस कारण को क्लियर करो तभी तो बीमारी ठीक होगी, ठीक है। सो अभी आपको सब कुछ क्लियर हुआ होगा, फिर भी कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पे पहली बार विजिट किए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो दोस्तों आज के इस छोटी सी वीडियो में बस इतना ही था।